अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोहम्मद अरसलान और EndNote की इस वीडियो सीरीज़ में हम देखेंगे कि EndNote को कैसे यूज़ किया जाता है। चलें हम पहले जंप करते हैं टूवर्ड इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में हम देखेंगे कि EndNote क्या होता है और किस लिए यूज़ किया जाता है। EndNote जो है वो एक रेफरेंस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है जिसको आप अपनी जो रिपोर्ट, ऐसे आर्टिकल्स या कोई भी चीज़ आप लिख रहे हैं उनके रेफरेंस या फिर बिब्लियोग्राफी को आप मैनेज करने के लिए EndNote सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हैं। और जो फाउंडर हैं EndNote के, उनका नाम है रिचर्ड निल्स। इन्होंने EndNote को 1989 में लॉन्च किया था और उसके बाद जो है EndNote अंडर डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन और इंस्टीट्यूट के रहा। और उसके बाद 2016 में क्लैरिवेट एनालिटिक्स ने इसको एक्वायर कर लिया फाइनली, और अभी तक ये इस ऑर्गेनाइजेशन के अंडर है। EndNote एज अ टूल आप इसको दो तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं, ऑफलाइन और ऑनलाइन। ऑफलाइन के लिए आपको EndNote को अपने कंप्यूटर पे इंस्टॉल करना पड़ेगा और ऑनलाइन के लिए आपको EndNote की वेबसाइट पे एक अकाउंट बनाना पड़ेगा। और अकाउंट बनाने के बाद आप ऑनलाइन ही अपने रेफरेंस डिफरेंट डेटाबेसेस से कलेक्ट कर सकते हैं और इसकी ऑनलाइन ही EndNote की वेबसाइट पे एक लाइब्रेरी बना सकते हैं। EndNote का जो पहला फंक्शन या फिर कह लें कि जो पहला काम हम करते हैं वो है लाइब्रेरी क्रिएट करना। तो लाइब्रेरी क्रिएट करने के बाद हम उस लाइब्रेरी के अंदर अपने जो रेफरेंस है डिफरेंट डेटाबेसेस है वो कलेक्ट करके वहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। और फिर EndNote के अंदर ही हम उनका जो है फुल टेक्स्ट सोर्स वो फाइंड कर सकते हैं, पीडीएफ ऐड कर सकते हैं, उनको मैनेज कर सकते हैं। और EndNote के अंदर ही आपको ऑप्शन होती है कि आप डिफरेंट डेटाबेसेस से आप अपने आर्टिकल सर्च कर सकें। और उसके बाद आप EndNote को अपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के साथ इंटीग्रेट करके आप अपने पेपर या फिर कुछ भी आप लिख रहे हैं आप उसमें जो है रेफरेंस साइट कर सकते हैं वाइल राइटिंग। और अगर आपका कोई आउटपुट स्टाइल आपके EndNote में मिसिंग है जो आपने इंस्टॉल किया है, तो आप जो है EndNote की वेबसाइट पे जाके वो आउटपुट स्टाइल डाउनलोड कर सकते हैं और आप उस आउटपुट स्टाइल को कस्टमाइज़ कर सकते हैं या फिर आप अपना खुद का कस्टमाइज आउटपुट स्टाइल बना सकते हैं। और आखिर में आप जो अपनी रेफरेंस लिस्ट है उसको एडिट कर सकते हैं थ्रू डिफरेंट आउटपुट स्टाइल। जैसे ही आप आउटपुट स्टाइल जो है चेंज करेंगे, आपकी जो है रेफरेंस लिस्ट उसका जो है आउटपुट स्टाइल भी चेंज हो जाएगा जो आपने अपने वर्ड के अंदर डाला होगा।
तो इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विद EndNote इंस्टॉलेशन और उसके बाद उसका जो है इंटरफेस उसको गो थ्रू करते हैं।